हलो फ्रेंट्स आज मैं मेरी इस वीडियो में आपको आपकी कुछ ऐसी गलतियों के बारे में बताने जा रहा हूं जो कि आप अक्सर वर्काउट करते समय करते हैं इसलिए दोस्तों आप मेरी इस वीडियो को पूरी जरूर देखेगा और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसं अच्छे तरीके से ग्रोथ कर पाएंगी इसलिए प्रेंट्स मैं आपको कुछ ऐसे पोइंट्स बताने जा रहा हूं जो गलतिया आपको जिम में वर्काउट करते समय नहीं करनी है फर्स्ट नोट दूइंग स्ट्रेचिंग प्रोपरली आप जाते ही ड्रैट बिल पर दोड़ना सुरू कर देते हैं यह आपके लिए ठीक नहीं है इससे बहले आपको थोड़ी स्ट्रेचिंग करनी चाहिए जिसी कि आपके सरीर की जो जखनान है वो खतम हो जाए और आप दीरे दीरे अपने वेट को जो लिफ्ट करने की कैपिसीटी है उसको बढ़ाना है थर्डवन नोट ड्रिंकिंग प्लैंटी ओव वाटर फ्रेंड्स अगर आप जादे देर तक जिम में रहेंगे तो आपका पसीना निकलेगा इसलिए प्लीज थोड़ा थोड़ा ब्रेक ल जाते हैं जिससे की आपके सरीर में थोड़ी जगड़न आ सकती है इसलिए आपको हर अक्सराइज के बाद थोड़ा थोड़ा ब्रेक लेना है जिससे की आप ठोड़ा रिलक्स होचेए देन, दूइंग मोर अक्सराइज दैन नीडेड आप कई बार जोज-जोज में इतनी ज़ादा अक्सराइज कर लेते हैं जितनी की आपके बोड़ी की कैपिसिटी नहीं होती आपको आते गंटे से डो गंटे तक आप जिम में रह सकते हैm ना कि आप 5-6 गंटे जिम में रह कि एंट शिक्स वन नोट गोईंग टू जिम डेली दोस्तों आपको एक प्रोपर है कि ताइम टेवल बनाना पड़ेगा कि हां आपको इस दिन आपको ब्रेग लेना है संडे का आपको ब्रेग लेना है और रोज आपको जीम जाना क्योंकि अगर आप बीच में जीम छोड़ देते हैं, तो आपके सरिर थोड़ा, आपके जो मसल्स में, फोड़ा दिला पन आ जाता है, इसलिए आपको रोज जिम जाना है, जिसलिए कि आपके मसल्स, जल्दी हो सके, और आप एक परफेक्ट सरिल, बोडी पह सके, इसलिए, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए थैंक यू फ्रेंट्स अपना समय देने के लिए धन्यवाद